आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और BOLOGY डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे कह रहे हैं कि बैक्टीरिया का एक कल्चर अगर हमने 10 सेल्स के inoculum के साथ शुरू किया, यानी शुरू शुरू में इसमें सिर्फ 10 सेल थे, तो सेल division के 10 साइकिल्स के बाद में अगर हर एक progeny सेल जो है division अंडरगो कर रहा है कंटिन्यूअसली, हमें कितने सेल्स मिलेंगे दिए गए ऑप्शंस को देखकर हमें ये बताना है। तो जब भी हम ग्रोथ की बात करते हैं, पर्टिकुलरली बैक्टीरिया जैसे जो सिंपल ऑर्गेनिजम्स हैं जहाँ पर कोई उनकी मल्टी सेलुलर बॉडी तो नहीं है, अपने आप में एक ही सेल यहाँ पर सारे फंक्शंस कैरी आउट कर रहा है, यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स हैं, तो यहाँ पर ग्रोथ, सेल division, रिप्रोडक्शन, ये सारी टर्म्स एक तरीके से मिक्सअप हो जाती हैं, क्योंकि यहाँ पर ग्रोथ तभी हो सकती है, बैक्टीरिया का कल्चर तभी बढ़ सकता है जब नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज हो। अब नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होगा सेल division से, और इसी तरीके से यहाँ पर एक एसेक्सुअल प्रोसेस से रिप्रोडक्शन भी हो रहा है। तो 10 सेल्स से अगर हम कल्चर एक स्टार्ट करते हैं और 10 बार यहाँ पर सेल division होता है, कितने सेल्स हमें मिलने चाहिए? अब ये भी डिपेंड करता है। ग्रोथ देखिए दो तरह की हो सकती है, एक होती है हमारी अरिथमेटिक ग्रोथ। यहाँ पर अगर एक इक्वेशनल division हो रहा है, यानी ये मान के चले कि एक पेरेंट सेल जो है ये डिवाइड होके दो डॉटर सेल्स बना रहा है, तो यहाँ पर अरिथमेटिक ग्रोथ कब होगी? अरिथमेटिक ग्रोथ से हमारा मतलब है कि एक पेरेंट ने डिवाइड होके दो डॉटर सेल बनाए, लेकिन इसमें से केवल एक ही जो है फर्दर सेल division करेगा और दूसरा जो है यहाँ पर रुक जाएगा। तो एक लिनियर तरीके से ये कल्चर जो है इंक्रीज होगा, थोड़ा ग्रेजुअली इंक्रीज होगा। लेकिन दूसरी तरफ हमारे पास ज्योमेट्रिक टाइप की ग्रोथ होती है, जिसके बारे में क्वेश्चन में बोला हुआ है। यहाँ पे होगा क्या कि सपोज हमें दो डॉटर सेल यहाँ पर सेल division से मिले हैं और ये ज्योमेट्रिक ग्रोथ के केस में ये दोनों के दोनों ही डॉटर सेल्स फर्दर आगे division करते रहेंगे। तो दोनों ही डॉटर सेल्स क्योंकि डिवाइड कर रहे हैं लगातार कॉन्टिन्यूअसली, तो इस ज्योमेट्रिक टाइप की ग्रोथ में हम देखेंगे कि बहुत ही तेजी से एक एक्सपोनेंशियल तरीके से बैक्टीरिया का कल्चर जो है वो बढ़ेगा। और यहाँ पर इन दोनों में से किस टाइप की ग्रोथ हमें बताई हुई, यहाँ पर तो यही कह रहे हैं कि हर progeny सेल यानी हर डॉटर सेल जो है ये division कर रहा है, कोई भी एक रुक नहीं रहा, जैसा कि हमने अरिथमेटिक ग्रोथ के केस में कहा था। तो ये हमारी ज्योमेट्रिक टाइप की ग्रोथ होगी, एक्सपोनेंशियली ये कल्चर जो है इंक्रीज होगा। तो 10 सेल से अगर हमने शुरू किया था और 10 बार इसने डिवाइड किया, तो हर बार दो दो डॉटर सेल बन रहे हैं, तो कितने सेल्स हमें division के 10 साइकिल्स के बाद मिलेंगे, उसके लिए हमें 2 टू द पावर एन करना है, जहां पर n number of cell divisions है, तो यहाँ पर 2 टू द पावर 10 हमारा आंसर होगा। एक सिंगल सेल अगर 10 बार division करता तो हमें 2 टू द पावर जो है 10 ये आंसर अपना मिलता, जो कि 1024 आ रहा है। लेकिन यहाँ पर क्योंकि हमने 10 सेल से स्टार्ट किया था इसीलिए इसको भी 10 से मल्टीप्लाई कर देंगे और करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी 10,240 आ जाएगा, क्योंकि 2 टू द पावर एन हमारे कब काम आएगा, जब हमने शुरुआत एक सेल से की हो, पर यहाँ पर inoculum क्योंकि 10 सेल का बताया हुआ है, शुरुआत हम 10 सेल से कर रहे हैं, इसीलिए 10 से इसको मल्टीप्लाई करके हमारा सही आंसर आएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।